नमस्कार, मैं हूं भुवनेश सेंगर। अयोध्या में आज जिस भव्य राम मंदिर की बुनियाद का पत्थर रखा जा रहा है, उसके नींव के पत्थरों में से, उस आंदोलन की नींव के पत्थरों में से एक, और हाल ही में बाबरी मस्जिद ढांचा ढहाने का जो इल्ज़ाम था उससे बरी हुए। और उपचुनाव की बात करें तो ग्वालियर चंबल संभाग में बीजेपी के बड़े चेहरे और उस वक्त बजरंग दल के राष्ट्रीय अध्यक्ष और बहुत चर्चित चेहरे जयभान सिंह पवैया, उनसे बात नहीं की जाए तो इस क्षेत्र की राजनीतिक व्यवस्था की बात अधूरी है। जयभान सिंह जी, मैं बहुत पहले से आपको जानता हूं और इस बात को देखा है मैंने कि आपने एक तरफ जो आपकी राजनीति, जिस हिंदुत्व की जिस राजनीति पर आप अटल रहे, आज वही भव्य राम मंदिर बन रहा है। आप हाल ही में अदालत ने आपको इस इल्ज़ाम से बरी करा सभी लोगों को, और एक तरफ अब उपचुनाव है जिसमें एक तरफ आपकी राजनीति हिंदुत्व की थी तो एक तरफ उस महल की या यूँ कहें कि सामंतवाद के खिलाफ भी एक वैचारिक लड़ाई थी। लेकिन आज इत्तेफाक है कि ज्योतिरादित्य सिंधिया बीजेपी में हैं और आप ही की पार्टी में हैं और पार्टी चुनाव मैदान में।
देखिए, इसमें आ, कोई शक नहीं है कि मैं दो मुद्दों पर अपने जीवन में अटल रहा हूँ। राजनीतिक क्षेत्र में आया तो पहला चुनाव स्वर्गीय आदरणीय माधवराव जी सिंधिया से मुझे लड़ाया गया। मैं उस समय बजरंग दल का राष्ट्रीय अध्यक्ष था, लेकिन श्रद्धेय अटल जी के कहने से मुझे राजनीति में आना पड़ा, क्योंकि उन्नीस सौ चौरासी में अटल जी ग्वालियर से लड़े थे और उस समय की पराजय की पीड़ा ग्वालियर वासियों के मन में थी। मैं जब लड़ा तो ठाकरे जी और अटल जी से पूछकर मुद्दे तय किए थे और वो मुद्दा सामंतवाद का था। सामंतवाद का मतलब किसी मकान से हमारी लड़ाई नहीं है, जिसको लोग यहाँ यहाँ महल कहा करते हैं।
हाँ, जो महल महल से
सामंतवाद से लड़ाई का मतलब ये नहीं था कि मेरी किसी परिवार से लड़ाई है। मैं एक विचार को लेकर लड़ा था और वो विचार था प्रजातंत्र में आम आदमी के आत्मसम्मान का। वो मुद्दा था औपनिवेशिक काल या गुलामी के काल की कुछ उपाधियों को लेकर लड़ा और करिश्माई लड़ाई हुई थी, सब जानते हैं।
जी बिल्कुल।
लेकिन उसके बाद भी ये बहुत कम लोगों को पता है कि जब मैं अयोध्या आंदोलन में और हिंदू जागरण के व्यापक अभियान में देश भर में घूमता था, साठ से ज़्यादा संयुक्त धर्म सभाएं स्वर्गीय आदरणीय विजयाराजे सिंधिया जी और मेरी दोनों की होती थी, ग्वालियर चंबल रीजन में होती थी, क्योंकि वो पथिक थी हिंदुत्व की। उन्होंने अपने आप को डुबा दिया था उसमें। तो अगर मेरा किसी ख़ानदान के साथ लड़ाई होती तो मैं और वो दोनों एक ही पथ के पथिक होकर ऐसे कैसे घूमते? सत्तरवें वर्ष का उनका जन्मोत्सव, उनके जीवन का पहला जन्मोत्सव मैंने अपने गांव में, उनको ले जाकर मनाया था। लेकिन उनके आगे अगर मेरा शीश झुकता था तो उनका जो समर्पण था भारत की संस्कृति के प्रति, हिंदुत्व के प्रति, उसके कारण झुकता था। इसलिए नहीं झुकता था कि वो किसी बड़े मकान में रहती हैं।
लेकिन जी,
और इसलिए जब आज हमारे,
कोई उपाधियों से भी हमेशा चिढ़ रही, श्रीमंत हो, महाराज हो, लेकिन आज बीजेपी मंच से कह रही है कि अब तो शिवराज महाराज साथ हैं।
देखिए, अब किसी की राय में मैं अपनी राय तो नहीं जोड़ सकता। सैद्धांतिक मुद्दे कपड़े की तरह नहीं बदले जाते हैं और मुझे ऐसा लगता है, आप उस बात को जरा व्यापक दृष्टिकोण में समझिए।
जी,
जिन चीज़ों को लेकर उस समय मैंने युवाओं को जगाया था, उन शब्दों की जगह, उस मनोवृत्ति की, मानसिकता की जगह Congress में होती है। जब तक हमारे नए मित्र Congress में थे तो वहाँ क्षत्रपों को जगह होती है, वहाँ इस शब्दावली को जगह होती है। भारतीय जनता पार्टी में जब ये सब आए हैं तो वो भारतीय जनता पार्टी की शैली और संस्कृति को समझ कर आए हैं। ये पार्टी नेताओं पर आधारित, नेता पर आधारित पार्टी नहीं है, कुनबों पर आधारित पार्टी नहीं है, ये कार्यकर्ता की पार्टी है। और इसलिए जब ज्योतिरादित्य सिंधिया जी ने बीजेपी ज्वाइन की तो मेरी पहली प्रतिक्रिया थी कि वे कार्यकर्ता के ना, नाते हमारे परिवार में आए हैं, हमारा परिवार बढ़ा है, इसकी मुझे खुशी है। और अब हम दोनों मिलकर केसरिया हाथ में पकड़ेंगे और जय श्री राम बोलेंगे।
बिल्कुल। तो उपचुनाव में आप एक्टिव हैं पूरी तरह से?
इसलिए देखिए, मैं तो संगठन का गुलाम हूँ। मैंने अपना जीवन एक आइडियोलॉजी को समर्पित किया है। अपने जीवन का व्यक्तिगत गुणा भाग करके कभी राष्ट्र की लड़ाई नहीं लड़ी जा सकती है। और स्वयं के सम्मान से बड़ा सम्मान पार्टी का सम्मान होता है। इसलिए जो
कोई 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 व्यक्तिगत पीड़ा, कोई व्यक्तिगत दर्द?
नहीं, ये सोचना बहुत छोटापन होगा। व्यक्तिगत पीड़ा तब होती है जब व्यक्ति अपने लिए जीता है। मैं एक विचार के लिए जी रहा हूँ। Congress का समापन मध्य प्रदेश में हुआ है, मुझे खुशी इस बात की है ना। Congress से वेंटिलेटर खींचने वाले जो मित्र आए हैं, क्योंकि अकाल मृत्यु हुई है सवा साल में Congress की सरकार की। अब जिन्होंने वेंटिलेटर खींचा उन मित्रों को जिताने का काम भारतीय जनता पार्टी का है और मैं भारतीय जनता पार्टी के सैनिक के नाते मैदान में हूँ और खुशी से जा रहा हूँ और इस संकल्प के साथ जा रहा हूँ कि हम Congress की सरकार का पुनर्जन्म मध्य प्रदेश में नहीं होने देंगे।
बहुत बहुत शुक्रिया जयभान सिंह जी हमारे साथ बात करने के लिए। दुष्यंत का एक शेर है कि दुकानदार तो मेले में लुट गए यारों, तमाशबीन दुकान लगाकर बैठ गए। इसके मायने जो समझ सकते हैं वो ज़रूर निकाल रहे होंगे।